नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है नॉलेज मंत्रा के एक और नए एपिसोड में। संतरों का शहर, tiger capital, centre of the country, ऐसे बहुत सी उपाधियों वाले शहर नागपुर के बारे में आज हम हमारे नॉलेज मंत्रा शो में इस एपिसोड में बात करने जा रहे हैं। हमारा नागपुर जितना संतरों के लिए जाना जाता है, उतना ही उसके इतिहास के लिए भी जाना जाता है। नागपुर शहर के इतिहास और इससे जुड़े कुछ दिलचस्प किस्सों के बारे में आइए जानते हैं आज के इस एपिसोड में। नागपुर भारत का तेरहवां व विश्व का 114वां सबसे बड़ा शहर है। यह नगर संतरों के लिए काफी मशहूर है। इसके लिए इसे लोग संतरा की नगरी भी कहते हैं। हाल ही में इस शहर को देश के सबसे स्वच्छ व सुंदर शहर का इनाम मिला है। नागपुर भारत देश का दूसरे नंबर का ग्रीनेस्ट शहर माना जाता है। नागपुर शहर की स्थापना बख्त बुलंद शाह ने की थी। फिर वह राजा भोसले के उपरांत मराठा साम्राज्य में शामिल हो गया। नागपुर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और विश्व हिंदू परिषद जैसी राष्ट्रवादी संगठनों का एक प्रमुख केंद्र है। नागपुर का नाम नाग नदी से रखा गया है। यह नदी नागपुर के पुराने हिस्से से गुजरती है। नागपुर महानगर पालिका के चिन्ह पर नदी और एक नाग है। सन 1709 के आसपास राजा बख्त बुलंद शाह की मृत्यु हो गई। मृत्यु की निश्चित तारीख को लेकर इतिहासकारों में मतभेद है। बख्त बुलंद शाह के बाद राजा चांद सुल्तान ने गद्दी संभाली। चांद सुल्तान ने शहर में आवश्यकता अनुसार अनेक वस्तुओं का निर्माण किया। उन्होंने नगर में पांच महाद्वार बनाए। वर्तमान में गांधी सागर बनाम जुम्मा तालाब और महल का प्रसिद्ध गांधी द्वार ही उन्हीं की देन है। यह शहर 1960 तक मध्य भारत की राजधानी था। 1960 के बाद यहाँ की मराठी आबादी को देखते हुए इसे महाराष्ट्र के जिले के रूप में शामिल कर लिया गया। 9,890 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैले इस जिले में 13 तहसील और एक हजार नौ सौ उनहत्तर गांव शामिल है। लगभग 314 साल पूर्व यानी 1703 के करीब नागपुर की स्थापना गोंड राजा बख्त बुलंद शाह ने की थी। औरंगजेब से मिलने के बाद बख्त बुलंद शाह देवगढ़ से यहाँ आए। यहाँ के 12 गांवों को मिलाकर नागपुर नगरी की स्थापना की। इन 12 गांवों में राजापुर, रायपुर, हिवरी, हरिपुर, वांडे, सक्करदरा, आकरी, लेंड्रा, फुटाला, गाड़गे, भानखेड़ा, सीताबर्डी शामिल थे। समय के साथ इनमें से कुछ के नाम बदल लिए गए। उन्होंने गांवों को मुख्य मार्गों से जोड़ा, आवश्यकता के अनुसार बाजार बनवाए। इस तरह नागपुर का धीरे-धीरे विकास होता रहा। अभ्यासकों के अनुसार इसके पीछे राजा साहब की मजबूरी थी कि वे अपने राजपाट छोड़कर यहाँ आए थे।
देवगढ़ के तत्कालीन राजा कोकशाह की मृत्यु के पश्चात राजा बख्त बुलंद शाह गद्दी पर बैठे। यह बात राज परिवार के कुछ सदस्यों को खली। उन्होंने बख्त बुलंद को खत्म करने की योजना बनाई। इसकी भनक लगते ही बख्त बुलंद देवगढ़ से पलायन कर औरंगज़ेब के पास मदद मांगने आए। औरंगज़ेब ने उन्हें मदद का आश्वासन दिया तथा औरंगज़ेब ने उनकी मदद। जिन दिनों राज परिवार का साम्राज्य था, तब गोंड राजा के अपने सिक्के हुआ करती थी। हालाँकि आज वंशजों के पास एक भी सिक्का नहीं है। नागपुर में हिंदी भाषा लाने का श्रेय भी राजा बख्त बुलंद शाह को ही जाता है। शहर की स्थापना के बाद उन्होंने जो सिक्के बनाए वे हिंदी में थे। इससे यह भी स्पष्ट होता है कि नागपुर में हिंदी भाषा का आगमन देवघर से ही हुआ है।
नागपुर शहर की स्थापना देवगढ़ के शासक गोंड वंश के राजा ने की थी। संतरे की राजधानी के रूप में विख्यात नागपुर महाराष्ट्र का तीसरा बड़ा शहर है। पर्यटन की दृष्टि से यह महाराष्ट्र के अग्रणी शहरों में शुमार किया जाता है। यहाँ बने अनेक मंदिर, ऐतिहासिक इमारतें और झील यहाँ आने वाले सैलानियों के केंद्र में होते हैं। इस शहर में बहने वाली नाग नदी के कारण इसका नाम नागपुर पड़ा। नागपुर की खोज देवगढ़ के गोंड राजा बख्त बुलंद शाह ने 1703 में की थी।
उस समय गांधी सागर तालाब के पानी की आपूर्ति बारह गाँव को की जाती थी। आज तालाब का 25 प्रतिशत हिस्सा ही शेष रह गया है। संतरे की राजधानी के रूप में विख्यात नागपुर महाराष्ट्र का तीसरा बड़ा शहर है। पर्यटन की दृष्टि से यह महाराष्ट्र के अग्रणी शहरों में शुमार किया जाता है। यहाँ बने अनेक मंदिर, ऐतिहासिक इमारतें और झील यहाँ आने वाले सैलानियों के केंद्र में होती है। नागपुर शहर दक्षिण पश्चिमी भारत के महाराष्ट्र राज्य में अवस्थित है। भौगोलिक दृष्टि से यह लगभग भारत के केंद्र में स्थित है। नागपुर ब्रिटिश कालीन मध्य भारत की एक रियासत थी, जिसे पेशवे बाजीराव प्रथम के समय रघुजी भोसले ने अपनी राजधानी बनाया। 1761 के पश्चात नागपुर के भोसले स्वतंत्र रूप से इस पर शासन करने लगे। 1817 में यह ब्रिटिश प्रभाव में आ गया। अठारह में लॉर्ड डलहौजी ने नागपुर रियासत को नागपुर नरेश के उत्तराधिकारी न होने के कारण जब्त कर ब्रिटिश साम्राज्य का अंग बना दिया तथा वहां के राजवंश के कीमती रत्न आभूषणों को नीलाम कर दिया। वर्तमान में नागपुर में भोसले वंश के शासनकाल का एक दुर्ग तथा अन्य भावनदी स्थित है। 1861 में इसे मध्य प्रांत की राजधानी बना दिया गया, जो 1956 तक रही। आज़ादी के बाद राज्य पुनर्रचना में नागपुर को महाराष्ट्र की उपराजधानी बना दिया गया। हालांकि इसके पहले तक 1956 तक नागपुर मध्य प्रदेश की राजधानी के रूप में जाना जाता था।